वेलकम क्रिप्टो यूजर से एक नए सांदर वीडियो में आप लोगों का स्वागत है शिबायनु की प्राइज रेगुलर चार्ज रो के साथ 1731 के लेवल पर छू रही है लेकिन अभी हम एक दो दिन से 24-48 गंटे में एक न्यूज काफी वाइरल हम देख रहे है जिसमें जुलाई में शिबायनु की कीमत आस्मान छू सकती है इस टाइप की बाते कही जा रही है बहुत सारे यूट्यूब वीडियो भी इस विसे पर बन रहे है और जुलाई में शिबायनु के पंप की बात कही जा रही है तो आज हम इसी का विशलेशन करेंगे कि क्या रियल में जुलाई मन्त में जून के पेक्षा प्राइस बेटर हो सकती है और अगर ऐसा होता है तो इस हिसाब से हम एक महिने का जो लोस जुलाई में हमने जून में शीबाईनू से जहला है वो कहीना कहीं रिकावर हो जाएगा 40 तो देखना दिल्चस्प होगा कि क्या इस्थिती बनती है इस मेटर पर तो एंड तक वीडियो वाच करना पसंद आए तो चैनल को सस्क्राइब बेल आइकोन को हिट ठीक है और शीबा के बारे में आपके क्या विचार है कमेंट्स में जरूर लिखना देखे अगर सबसे प इसी वीडियो में एंड में मैं बताऊंगा वो सर्प्राइज है आप लोगों के लिए वो बड़ी नियोज निकल कर आई है ठीक है तो अगर आप यहां पर देखे तो बताया गया है कि शीबा इनू के जो मुल प्राइज हिस्ट्री है उसमें जुलाई के लिए महत्पॉर् हिस्ट्री है उसको दियान में रखते हुए यह बात कही जा रही है अब हिस्ट्री क्या है तो यहां पर बताया गया है कि सबसे लोग परे क्रिप्टोकरंसी शिबानो 2022 के बाद से अपने सबसे खराब परिणाम के साथ गर्मियों के पहले महिने के अंत में आ गई है और ज़र डाले तो जुलाई मन्थ काफी बेटर पर्फोर्मेंस यहां पर करता हुए दिख रहा है केसे तो वो यहां पर तर्क देते हैं कि जो जुलाई मन्थ है यहां पर बताये गया है कि जो जुलाई मन्थ है उसमें आसा बात का एक प्रमुक कारण होता है कि पिछले महिनो की हिस्ट्री अगर हम देखे पुराने समय में तो जो जुलाई मन थे हैं उसमें बेसिकली अगर 2023 की बात करें तो उसमें 11 परशन तक प्राइस जंप होई थी 2022 में 13 परशन तक मार्केट बड़ा था 21 की बात हम यहाँ पर नहीं कर रहे हैं तो यहाँ पर इसी को मद्यनजर कहा जा रहा है कि अभी भले 30 परशन डाउन गया है लेकिन 2023 और 2022 की तुलना में शिबयनु वापस इस बार वही पेटर्न दोहरा सकता है क्योंकि देखा गया है कि जून महिने में मार्केट थोड़ा से डंप जाता है और जुलाई महिने में कहिना कही मार्केट बढ़ता है तो यदि 2022 और 2023 का जो पेटर्न है वो शिबयनु दोहराता है तो शिबयनु में 2023 में पंप आया था तो 2024 में भी उसी टाइप का जुलाई मन्थ में पंप आ सकता है ये एक थियोरी दी जा रही है और इसी को लेकर बहुत सारे लोग शिबयनु में 18% का पंप 30% का पंप इसस ज्यादा का पंप कम का पंप बाते बहुत सारी कर रहे है और यही रिजन है कि यार इसलिए मार्केट यहां से थोड़ा सा पंप के दरब जा रहा है अगर हम यहां से देखे तो अगर यह थियोरी सही साबिद होती है तो तुलनात् उसरा पेटा नहीं यहां पर यह कहा जा रहा है कि जो शिबयनु है वो कई न कई यहां से अभी लोस में चल रहा है वो देखने में आया है कि अभी जो बीटीसी है वो अगर आप 3-4 दिन का जो ग्राफ देखे वो 61,000-60,000 के फेर में ही फसा हुआ है मतलब मार्केट 60,000-69, 60,000 के लेवल पर जाने के बद पंप हो गया और मार्केट यहां से सश्टेन करने लग चुका है तो एक थियोरी दी जा रही है कि हो सकता है मार्केट फिर से 60,000 के लेवल के तरब बढ़े बीटीसी का और इस कारण से शिबयनु और दूसरे कोईन में थोड़ा सा पंप आप को देखने को मिल जाए जूलाई मंत में कियोंकि जूलाई मंत जैसे आने की तैयारी हो रही है अब जैसे जून चल रहा है तो जून मंत के एंडिंग में प्राइज यहांपर नीचे जरूर गई है लेकिन यहां से सश्टेन करने लग चुकी है शिबयनु की प्राइज भी यानि कि यहाँ पर इसी लेवल पर घोम रही है, तो कहाँ जा रहा ही कि एक 17 का जो लेवल है, यह सपोर्ट का काम कर रहा है इसके लिए, और सपोर्ट का काम यहाँ से मार्केट उपर की तरफ निकल सकता है, अगर यह सही होता है, तो 2-3 रीजन बन रहे है, एक तो पुरानी हिस्ट्री दूसरा बिटकोईन का अपना एक सपोर्ट लेना इसके अलावा शिबयनु का भी सपोर्ट लेना और अभी देखा गया है कि जो मीम टोकन है उसमें थोड़ा सा सोलाना मीम टोकन में अचानक से बड़त देखने को मिली है जो सोलाना एको सिस्टम क अंतरगत आते हैं और उनके बड़त के कारण भी मार्केट में हो सकता है मीम टोकन में पॉजिटिव सिगनल देखने को मिले इसके पीछे जो थियोरी दी जा रही है वो सोलाना को लेकर है सोलाना को लेकर एक बड़ी अपडेट आई है जिस कारण से सोलाना का जो प्राइज से 24 गंटे में 6-7 परशेंट, 7 दिन में 10 परशेंट तक बड़ा है इसके पीछे सोलाना का ETF का एक बड़ा हाथ है यानि कि कहा जा रहा है कि सोलाना का ETF आ रहा है जो यहाँ पर वेनेक फाइल्स वेनेक कमपनी ने यहाँ पर इस सोलाना ETF के लिए फाइल्स यहाँ पर कर दिय जल्दी भी आपको Solana के ETF देखने को मिल जाएगा तो ये एक बड़ी नियोज है क्योंकि अगर आप देखेंगे मैंने पहले ही कहा है कि धीरे-धीरे आप सभी cryptocurrency के ETF आते हुए देखेंगे और अब Wennec के तरफ से files Solana के ETF के लिए करना crypto marketing बड़ी जी थे अगर आप इसको थोड़ा सा positive तरीके से देखते हैं तो आपने देखा होगा कि BTC का जो April मिला था वो कितना लंबा टाइम लगा था दूसरा ETF का April जो मिला वो इथेरियम को मिला था अब इथेरियम को ETF मिलने में मात्र 6 महिने भी नहीं लगे थे 2-4 महिनों म मिल गया था तीसरा ETF अगर आप देखेंगे तो सोलाना का है और सोलाना के ETF में भी मेरे हिसाब से टाइम नहीं लगेगा और सोलाना के ETF जल्द ही एक दो महिने चार महिने में अप्रूड हो जाएगा यहां पर एक कमाल की चीज है कि यदि October November से पहले या उस तारिक तक भी उ खेसे 10% तक प्राइस बढ़ गई है सोलाना की तो यानि कि आने वाले समय में सोलाना एक बड़ा बूश्ट करेगा और अगर पांसो डॉलर हजार डॉलर भी निकल जाए बड़ी बाहरी बात नहीं होगी इस बुल रन में हलाकि ETF की वज़े से इतना ही जाएगा डेड़ सो डॉलर भी अगर चले गया तो खूब है क्योंकि आज की कंडिशन में सोलाना एक सो चोवाले से तो 200 डॉलर तक हमें एक्सप्ट कर सकते हैं लेकिन यह एक तरीके से क्रप्टो के फ्यूचर के लिए बहुत अच्छी चीज है हमारे फ्यूचर के लिए अच्छी चीज है क्य या क्योंकि सोलाना पाच्वे नंबर पर है अब आप मतलब सोचिए कि किसका नंबर आएगा बी एन भी का सकता है इसके बाद एक्स आरपी का थोड़ा मो आ सकता है बट अभी इसकी जब तक प्राइज नहीं बड़े थोड़ा सा संसे के बादे लिस पर बंड राएंगे इ मेरे हिसाब से शिबायनू का या डोच कोईन का नंबर आ सकता है और आप सो सकते हैं कि शिबायनू भी ETF लेकर अगर क्योंकि देखेंगे टीम जो है ना शिबायनू की वो बड़ी एक्टिव है वो चाहेगी कि शिबायनू का भी ETF आ जाए तो ये कहीना कहीं टीम इसमें मद करेगी और मदद करेगी इसका मतलब जल्दी आने के चांसे से आप देखेंगे अगले मतलब 24 तो नहीं लेकिन 25 का मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूं कि 25 में शिबायनू का ETF आपको देखने को मिल जाएगा अलाकि क्रप्टो मार्केट है कुछ भी मतलब फिक्स नहीं होता है मा अच्छा खासा बूश्ट या जबर्जश्ट जो है प्राइस चेंज देखने को मिलेगा आपको तो सिगनल बड़े है सिगनल एक तरीके से उपर की दिसा में जा रहा है शिबायनू अच्छा परफोमेंस भी करेगा फ्यूचर में लोंग टम के हिसाब से मेरे हिसाब से शि में मिलना है क्योंकि आज की कंडिशन में शिबायनू में बहुत सरे लोगों ने अपना एक तरीके से फ्यूचर देख लिया है एक रिटायर्मेंट प्लानिंग कर रखी है अपने जो ड्रीम से है वो सेट कर रखे है क्यों शिबायनू की प्रेडिक्शन के ओपर कि आर है अब देखते हैं कितना पूरा होता है बट रिजल्ट मेरे साब से अच्छा मिलेगा फ्यूचर में आप क्या सोचते अपना ओपीनियन जरूर कमेंट्स में लिखिए आई होप वीडियो इंजोई क्या होगा मिलते नए वीडियो में नमश्कार